हाई आई एम पर्दी वाइलकम टुमाई यूटूब चैनल तो दोस्तों आज को मैं ऐसी मोटिविशन वीडियो देने वाला हूं अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख लेते हो तो आपकी जिन्री का जो रुख है वो बदल जाएगा आप जो सोचते हो और नहीं हो पाता है बहुत से लोग सोचते हैं कि हम ऐसा कर सकते थे लेकिन ऐसा हमने नहीं किया और कोई बिजनिस करना चाता है लेकिन बिजनिस नहीं कर पाता और पूरी जिन्दगी वो एक मजदूरी करता रहता है मालीज एक कंपनी में वो जोब करता है तो उसको यह अच्छा लगता है कि मैं 9-5 जूटी करके अपनी पूरी जिंद्गी गुजार दूँगा लेकिन गुजार तो देगा लेकिन वह वहीं की वहीं रह जाएगा आदमी कभी भी उपर या फिर एक अच्छे मुकाम पक आदमी नहीं पहुंसकता माली जे कि अगर उसकी उमर 30-35 साल है तो वह यह सोच सकता है क्योंकि उसकी उपर बहुत प्रेशर होता है अपने बीवी बच्चे का फैमिली का घर का या फिर बहुत प्रोब्लम उसको होती है लेकिन जो भी 25 या 30 से कम उमर के होता है फ्री टाइम होता है वो ऐसा कर सकते है रिस्क ले सकते है रिस्क का मतलब यह होता है कि हम यह सोते हैं कि हमारे पैसे डूब जाएंगे या फिर इसको करने से मुझे बहुत बड़ा नुकसान होगा देखिए अगर आप कुछ नहीं करो करते हैं वहीं जिन्दगी में कावियां होता है वरना कोई कामियाब नहीं हो पाता है अब मालीजी आप जिस कंपनी में काम करते हो तो उस कंपनी को ही मालीजी जितना आप काम करोगे उतना उस लेवल पर वह कंपनी जाएगी अगर इतना ही काम आप अपनी खुझ की जोब था शीकशन से बढ़ा में वनता ऐंब से गारी के इनला смотреть को Yamin Vahesh एकडम से कोई और नहीं बनी दिन्हार मैं और रावर की करने दोछ सब्सक्राथ की को बढ़ाता साथ चलाता है और एक उदान के तोर पर मैं आपको बता जाता हूं कि एक व्यक्ति के पास एक पंप था और फिर उसने जो है दो पंप कर लिए और आज उसके पास पांच मंप है मेरे आखों के सामने जब मैं चार-पास साल पहले गाड़ी चलाता था तो मैंने देखा था वहां पर कि उसके पास उसी से में तेल डलवाता था हमेशा के लिए तो एक पंप था उसके पास बहुत छोटा पंप था लेकिन उसका एक सोत रहता था कि सब को टाइम से सैलरी देना सब कुछ अपने हिसाब से क करना कभी उसने किसी के पैसे बगरा नीथ उसकी जो दिमाख होता है वो सिथर रहता था उसका अपने वर्करों को अच्छे तरीके से रखता था और बढ़िया उनका जो भी पैसा बनता था वो टाइम टाइम उनको देता था और उसने 25 गाडिया फिलाल उसके पास है तो 25 मालिक है और उसके चार पंप है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं और मैं अपनी बता देता हूं कि मैं आज वही के वहीं हूं मैं ड्राइवर का ड्राइवर रूम है अभी तक मालिक नहीं बना क्यूंकि अब आप सोच लीजिए अगर सोच रखोगे तो जिन्दिये में कभ से डूब जाएंगे कोई कंपनी लेकर भाग जाएगी तो ऐसा नहीं होता है क्योंकि होने को सब कुछ होता है बड़े आदमी छोटे से सुरुआत करके बड़ा आदमी बनता है तो अगर यह मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लिज लाइक करें सेर करें और अपने प्रेस साकार करें इस वीडियो के माजन से